परिचय प्रतिरक्षी क्षमता बहुत कमजोर है सच में तो मुझे क्या करना चाहिए तुम्हें ऐसा भोजन और दवाएं लेनी चाहिए जो संक्रमणों से सामना करने के लिए तुम्हारी प्रतिरक्षी क्षमता बढ़ाने में मदद करें ठीक है मैं तुम्हें समझाती हूँ कि प्रतिरक्षी क्षमता क्या होती है और यह संक्रमनों से कैसे लड़ती है उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे साहज प्रतिरक्षा के रोधों की पहचान करना उपार्चित प्रतिरक्षा की अवधारना को समझना सक्रिय एवं निश्क्रिय प्रतिरक्षा के बीच अंतर को समझना टीका करण एवं प्रतिरक्षणी करण की अवधारना को समझना अलर्जी और स्वप प्रतिरक्षा को समझना मानव शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र की पहचान करना प्रतिरक्षा प्रतिरक्षा क्या है? पर पोशी की रोग कारक जीवों से लड़ने की समस्त क्षमता, जो उसे प्रतिरक्षी तंत्र के कारण मिली है, प्रतिरक्षा कहलाती है प्रतिरक्षा के प्रकार प्रतिरक्षा दो प्रकार की होती है सहज प्रतिरक्षा और उपार्चित प्रतिरक्षा सहज प्रतिरक्षा इसके अंतरगर्थ त्वचा तथा श्वसन, जठरांत्र तथा जनन मूत्र को आस्तरित करने वाली अपिथिलियम का श्लेश्मा आलेप यानी म्यूकस कोटिंग सम्मिलित हैं काई की अरोध यानी पिजियोलोजिकल बारियर इसके अंतरगर्थ निम्न आते हैं आमाशय में अमल, लार, आसू कोशकिय रोध, सेलिलर बारियर इसके अंतरगर्थ निम्न आते हैं श्वेतानू, लिम्फोसाइट्स, ब्रिहत भक्षकानू, यानी मैक्रोफेज़, साइटोकाइन रोध, इसके अंतरगर्थ इंटरफिरोन सम्मिलित हैं, जोकी असंक्रमित कोशिकाओं को और आगे विशानु संक्रमन से पचाती हैं जोकी अंतरगर्थ निम्न आते हैं उपाजित प्रतिरक्षा उपाजित प्रतिरक्षा यह प्रतिरक्षा होती है जो रोग जनक के संपर्क में आने पर रोग प्रतिकारक यानी एंटी बॉडी के विकास द्वारा प्राप्त की जाती है जब हमारे शरीर का पहली बार किसी रोग जनक से सामना होता है, तो एक निम्न तीवरता की प्राथमिक अनुक्रिया होती है हाला कि बाद में उसी रोग जनक से सामना होने पर बहुत ही उच्च तीवरता की अनुक्रिया होती है यह अनुक्रियाएं विशेश प्रकार के लसिकाणूं की सहायता से की जाती है B. लसिकाणू T. लसिकाणू B. लसिकाणू ये रोग जनकों से लड़ने के लिए रक्त में प्रतिरक्षी यानि आंटी बोडीज नामक प्रोटीन का निर्माण करती है T. लसिकाणू T. लसिकाणू प्रतिरक्षियों यानि आंटी बोडीज के निर्माण में P. लसिकाणू की सहायता करती है प्रतिरक्षी यानि आंटी बोडी प्रतिरक्षी B. कोशिकाणू की सतह पर Y. आकार के प्रोटीन होते हैं जो रोग जनक के प्रभाव का सामना करने के लिए रोग जनक उद्धीपन की अनुक्रिया में रक्त या लसिका में स्रावित होते हैं हमारे शरीर में विभिन प्रकार के प्रतिरक्षी होते हैं जैसे IgA, IgM, IgE, IgG इत्यादी प्रतिरक्षी की संग्रचना प्रत्य एक प्रतिरक्षी अनू में चार पेप्टाइड श्रिंखलाई होती हैं लगु हल्की श्रिंखलाई, दीर्घभारी श्रिंखलाई एक प्रतिरक्षी अणू H2L2 के रूप में दर्शाया जाता है प्रतिरक्षी अनुक्रियाओं के प्रकार हमारे शरीर में दो प्रकार की प्रतिरक्षा अनुक्रियाएं होती है तरल प्रतिरक्षा अनुक्रिया यह प्रतिरक्षा अनुक्रिया बी कोशिकाओं के द्वारा रक्त में प्रतिरक्षी के उत्पादन के द्वारा माध्धित की जाती है कोशिका माध्धित प्रतिरक्षा अनुक्रिया इस प्रकार की अनुक्रिया श्वेतानुओं प्रकृतिक भग्षक कोशिकाओं टी लसेकानुओं और साइटो काइन्स के सक्रियन द्वारा उत्पन्न की जाती है इस प्रकार की अनुक्रिया टील असे काणुमों द्वारा माध्यित की जाती है उपार्जित प्रतिरक्षा के प्रकार उपार्जित प्रतिरक्षा दो प्रकार की होती है सक्रिय प्रतिरक्षा और निश्क्रिय प्रतिरक्षा सक्रिय प्रतिरक्षा यह एक प्रतिजन की अनुक्रिया में प्रतिरक्षी के उत्पन होने के परिणाम स्वरूप होती है निश्क्रिय प्रतिरक्षा जब पहले से तैयार प्रतिरक्षी सीधे ही शरीर के बाहितत्वों से रक्षा के लिए दिये जाते हैं तो यह निश्क्रिय प्रतिरक्षा कहलाती है सक्रिय और निश्क्रिय प्रतिरक्षा के उदाहरन सक्रिय और निश्क्रिय प्रतिरक्षा को प्राक्रतिक या कृत्रिम रूप में अजित किया जा सकता है टीका करण तथा प्रतिरक्षी करण टीका क्या है? टीका करण दुर्बली कृत या निश्क्रिय रोग जनक या रोग जनकों की संग्रचना के एक भाग का मिश्रण है जो रोग जनकों के विरुद्ध प्रतिरक्षी के उत्पादन को प्रेरित करता है लेकिन गंभीर संक्रमन उत्पन करने में या असमर्थ रहता है टीका करण किसी विशिष्ट बीमारी को पुना होने से रोकने के लिए टीका लगाना टीका करण कहलाता है प्रतिरक्षी करण प्रतिरक्षी करण टीकों के प्रयोग के द्वारा प्रतिरक्षा प्रणाली को प्रेरित करके समवेदन शील मरीज को संचारी रोग से सुरक्षित करने की एक प्रक्रिया है ठीका करण तथा प्रतिरक्षी करण ठीका करण और प्रतिरक्षी करण की प्रक्रिया में निम्न चरण सम्मिलित होते हैं रोग जनक या निश्क्रियत या दुर्बली कृत रोग जनक के प्रतिजनी प्रोटीनों के विर्चन को शरीर में प्रवेश कराया जाता है परिणाम स्वरूप प्रतिजनों के विरुध रोग जनी कारकों को निश प्रभावी बनाने के लिए प्रतिरक्षी उत्पन किये जाते हैं साथ ही सम्रुति B और T कोशिकाएं बनती हैं, जो परिवर्ती प्रभावन होने पर रोग जनक को पहचान देती हैं और प्रतिरक्षी के भारी उत्पादन से उन्हें हरा देती हैं इस प्रकार प्रतिरक्षा प्रणाली की स्मृती शरीर की किसी भी प्रकार के संक्रमन से रक्षा करती है. सक्रिय तथा निश्क्रिय प्रतिरक्षा किसी प्रतिजन की उपस्थिती या किसी संक्रामक रोग के संपर्क में आने पर अनुक्रिया के रूप में प्रतिरक्षियों के विकास के परिणाम स्वरूप प्रतिरक्षी करण, उदाहरण के लिए BCG का ठीका. निश्क्रिय प्रतिरक्षा यदि एक व्यक्ति किन्ही घातक जीवानुओं से संक्रमित होता है, जिनमें शीक्र प्रतिरक्षा की आवशक्ता होती है, तो हमें सीधे ही प्रतिरक्षी या प्रति आविश देने की आवशक्ता होती है. इस प्रकार का प्रतिरक्षी करण निश्क्रिय प्रतिरक्षन कहलाता है उदाहरन टिटनिस प्रति आविश Allergy पर्या वरण में मौजूद कुछ प्रतिजनों के प्रति प्रतिरक्षा तंत्र की अंतर रंजित अनुक्रिया Allergy कहलाती है इनके प्रति बनने वाली प्रतिरक्षियां IgE प्रकार की होती है Allergy ऐसे पदार्थ जो शरीर के लिए बाह होते हैं और एक Allergy क अभिक्रिया पैदा करते हैं Allergy कहलाते हैं उदाहरन के लिए धूल में चिचडी, पराग, प्राणी, लगुशल्क, आदी Allergy के लक्षन छीटना, पनीली आखें, बहती नाख, सांस लेने में कठनाई Allergy Allergy के कारण जब एक व्यक्ति किसी Allergen के संपर्क में आता है तो IgE प्रतिरक्षी बनते हैं जो स्वयम को मास्ट कोशिकाओं से जोड लेते हैं ऐसी मास्ट कोशिकाओं Allergen के संपर्क में आने पर Histamin तथा Serotonin जैसे रसायन निर्मोचित करती हैं जिससे Allergy होती है Allergy का उपचार Antihistamin, Adrenaline और Steroids जैसी दवाओं के उपयोग द्वारा Allergy के लक्षन कम किये जा सकते हैं स्वप्रतिरक्षा यह एक भ्रमित प्रतिरक्षी अनुक्रिया है जिसमें हमारा शरीर अपने ही उतकों के विरुध प्रतिरक्षियों का निर्मान करने लगता है जिससे अतिसमवेदी अनुक्रियाएं होती है स्वप्रतिरक्षा रोग शरीर की अपनी कोशिकाओं और उतकों के प्रती प्रतिरक्षा तंत्र की असामान्य क्रिया विधी के कारण होने वाली कोई बीमारी या क्षती स्वप्रतिरक्षा बीमारी कहलाती है उदाहरण के लिए माटाइड आर्थराइटिस लसिकाभ अंग वे अंग जहां लसिकाणूओं की उत्पत्ति और या परिपक्वन और प्रचुरोद भवन होता है लसिकाभ अंग कहलाते है लसिकाभ अंग के प्रकार लसिकाभ अंग दो प्रकार के होते है प्रात्मिक लसिकाभ अंग ये वे अंग होते हैं जहां अपरिपक्व लसिकाणू प्रतिजन समवेदी लसिकाणूओं में विभेदिध होते हैं प्राथमिक लसिकाभ अंग इस प्रकार हैं अस्थी मज्जा, थाइमस द्वितियक लसिकाभ अंग द्वितियक लसिकाभ अंग लसिकानुओं को प्रतिजन के साथ पारस परिक्रिया के स्थल प्रदान करते हैं, जो बाद में प्रचोर संख्या में उत्पन होकर प्रभावी कोशिकाईं बन जाते हैं। द्वितियक लसिकाभ अंग में निम्न सम्मिलित हैं। प्लीहा, लसीका ग्रंथियां, टॉंसिल, क्षुद्दांत्र के पेर पैच, परिशेशिका, लसिकाभ अंग, प्रात्मिक लसिकाभ अंग, ये टी लसिकाणूओं के परिवर्धन और परिपक्वन के लिए सूक्ष्म परियावरण उपलब्ध कराते हैं। अस्थी मज्जा, यह प्रमुख लसिकाभ अंग हैं। लसिकाणूओं समेथ सभी रुधिर कोशिकाएं अस्थी मज्जा में उत्पन्न होती हैं। थाइमस, यह एक सपाली अंग है। यह रिदय के पास और उरोस्थी के नीचे स्थित है। जन्म के समेथ थाइमस काफी बड़ा होता है लेकिन बढ़ती उम्र के साथ आकार में घटता जाता है। लसिकाभ अंग त्वितियक लसिकाभ अंग पलीहा यह सेम की आकरती का अंग है। इसमें लसिकाणू और भक्षकाणू होते हैं। यह रुधिर जनित सूक्ष्म जीवों को अवरुध करके रुधिर निस्यंद के रूप में कारे करता है। लसीकाग्रंथियां यह चोटी ठोस संग्रचनाई होती हैं जो लसीका तंत्र पर भिन भिन स्थलों पर स्थित होती हैं। जो सूक्ष्म जीव या दूसरे प्रतिजन लसीका और उतक तरल में आ जाते हैं वे उन्हें रोक लेती हैं। यह प्रतिजन वहां मौजूद लसिकाणूओं का सक्रियन प्रेरत करती हैं और प्रतिरक्षा अनुक्रिया के लिए उत्तरदाई हैं। मौल्ट या श्लेश्म संबध लसिकाभ उतक। यह मानव शरीर के लसिकाभ उतक का लाभ पचास प्रतिशत है। यह प्रमुक पथों जैसे श्वसन, पाचन और जनन मूत्रपत के आस्तरों के भीतर्स थे। क्या आप जानते हैं। पॉली और्थराइटिस, मल्टिपल स्क्लेरोसिस, जारगन सिंड्रोम इत्यादी, स्वप्रतिरक्षा रोगों के उपचार हेतू, सूक्ष्म गोलियों या गुटिकाओं के रूप में डायालिकल फ्युमारेट का उप्योग साइक्लोस्पोरिन के संयोजन में किया जा सकता सारांश साइटोकाइन रोध बनाती है B और T लसिकानू शरीर को उपारजित प्रतिरक्षा प्रदान करते हैं यह सक्रिय या निश्क्रिय प्रतिरक्षा हो सकती है किसी विशिष्ट बीमारी को होने से रोकने के लिए ठीका लगाना ठीका करण कहलाता है पर्या वरण में मौजूद कुछ प्रतिजनों के प्रति-प्रतिरक्षा तंत्र की अतिरंजित अनुक्रिया अलर्जी कहलाती है शरीर की अपनी कोशिकाओं और उत्कों के प्रति-प्रतिरक्षा तंत्र की असामान्य क्रिया विधी के कारण होने वाली कोई बीमारी या क्षती स्वप्रतिरक्षा बीमारी कहलाती है वे अंग जहां लसिकाणूं की उत्पत्ति और या परिपक्वन और प्रचुरोद भवन होता है लसिकाभ अंग कहलाते हैं वे प्रात्मिक यानि अस्थी और थाइमस या द्वितियक जैसे प्लीहा लसी का ग्रंथिया आदी हो सकती है